खाना जिससे आप अपनी भूख को मिटाते हो और पानी जो आपकी प्यास बुझाता है। भोजन और पानी के द्वारा आप अपनी भूख और प्यास तो दूर करते ही हैं, साथ ही भोजन और जल द्वारा आपको ताकत व एनर्जी मिलती है, जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। किंतु उसी भोजन और जल को साथ में लेने पर वो आपको बीमार भी कर सकता है। जी हाँ, आपको खाना खाने की और पानी पीने की सही जानकारी ना होने पर आप लोग पेट दर्द, खट्टी डकारें यानी एसिडिटी, पेट की गैस, पेट में अफारा, पेट में भारीपन, कठोर कब्ज, पेट पूरा साफ ना होना, मल त्यागते समय काफ़ी जोर लगाना, कई कई दिनों के बाद पेट साफ होना, एक बार में पूरा पेट साफ ना होना, सिर दर्द जैसी असाध्य बीमारियां आपको हो जाती हैं। इन बीमारियों के लंबे समय तक बने रहने के कारण ही दूसरी खतरनाक बीमारियां जैसे किडनी खराब होना, लीवर खराब होना, रसोली बनना, कैंसर, त्वचा की समस्याएं जैसे पिंपल्स, एक्ने, निशान पड़ना, ब्रेन हेमरेज, हार्ट की बीमारियां, बीपी, शुगर जैसी आदि बीमारियां हो जाती हैं। ये सभी बीमारियां उसी भोजन और जल के गलत तरीके से सेवन करने के कारण हो जाती हैं, जो आप अपनी भूख प्यास दूर करने को और शरीर को एनर्जी, ताकत व स्वस्थ और साफ रखने के लिए ग्रहण करते हैं। आखिर क्या हैं वो गलतियां जो आप अनजाने में कर रहे हैं तथा भोजन और जल को साथ में ग्रहण करने का सही तरीका क्या है, ये सब जानने के लिए तथा भोजन और जल को साथ में लेना चाहिए या नहीं, और अगर खाने के साथ पानी पिए भी तो कैसे पीना चाहिए ताकि आपको कोई भी नुकसान ना हो, इसके लिए यानी कि ये सब जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा ताकि कुछ भी आपसे छूटे नहीं। आप सभी को हमारा नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, भोजन और जल को साथ में लेने पर भी आयुर्वेद में काफ़ी अच्छा श्लोक है। इस श्लोक में खाने और पानी को साथ में लेने के कुछ नियम बताए गए हैं, साथ ही कुछ नियम ऐसे भी बताए गए हैं जो आपको नहीं करने चाहिए। इन सभी नियमों का पालन करने पर आप जीवन भर पेट साफ ना होने, कब्ज, गैस, एसिडिटी जैसी किसी भी बीमारी के शिकंजे में नहीं फंसेंगे और आपका पूरा जीवन खुशहाल तथा सुखी बीतेगा। तो आइए जानते हैं नियमों के बारे में।
नियम के अनुसार जब भी आपको अपच हो तब जल पीना एक तरह से औषधि का काम करता है तथा भोजन के पच जाने पर जल पीना बलदायक होता है और भोजन के मध्य काल में यानी खाना शुरू करते हुए पहले ही पानी पीना अमृत के समान होता है। किंतु भोजन के अंत में यानी खाना खाने के तुरंत बाद जल पीना पाचन क्रिया के लिए बहुत हानिकारक होता है। इस श्लोक में इस ओर इशारा करते हुए कि समय पर किसी पदार्थ को सेवन करने का क्या प्रभाव होता है, जल के सेवन करने के विषय में उपयोगी मार्गदर्शन दिया गया है। हमें पाचन प्रक्रिया ठीक रखने और कब्ज से बचाव करने के लिए जल का सेवन करते समय इस श्लोक में दिए गए मार्गदर्शन का पालन करना चाहिए। दोस्तों, इस श्लोक में बताए गए नियमों का पालन यदि आप केयरफुली करते हैं तथा भोजन और पानी को साथ में लेने के नियमों का पालन करते हैं तो आपका पाचन हमेशा दुरुस्त रहेगा। जब आपका पाचन हमेशा सही रहेगा तो आपका खाना पूरी तरह पच जाएगा। जब खाना पूरा पचेगा तो आपको कब्ज, गैस, एसिडिटी, पेट साफ ना होने जैसी Pet ki bimariyan कभी होंगी ही नहीं। जब आपको पेट की कोई भी बीमारी नहीं होगी तो अन्य बीमारियां भी आपके आसपास तक नहीं भटकेंगी। इसीलिए आप अपने पेट को ठीक रखने पर जोर दें। इसके लिए आपको कुछ भी अलग से खाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। कब्ज, गैस, एसिडिटी, पेट पूरा साफ ना होना, एक बार में पूरा पेट साफ ना होना, पेट में अफारे जैसी पेट की बीमारियों के लिए आपको कोई भी नुस्खा, देसी उपाय, दवाइयों का सेवन करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है और ना तो आप इनके ज़रिए कोई भी स्थिर लाभ पा सकते हैं। इनको जड़ से ख़त्म करने के लिए आप इस वीडियो में बताए गए नियमों को फॉलो करें तथा देसी नुस्खों का उपयोग करने के साथ-साथ आप वो भी करें जो हमने अपने पिछले वीडियोज़ में बताया है। हमने उन पर पूरी एक सीरीज़ तैयार की है जिसके ज़रिए Pet ki bimariyan जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। आप उस सीरीज़ को पूरा देखिए जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उस सीरीज़ को पूरा देखिएगा जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, ये थे भोजन और जल को लेने के कुछ नियम जिनका ज्ञान ना होने पर ही आप लोग बिल्कुल सही लाइफस्टाइल और सही खान-पान के बावजूद आप अनेक बीमारियों से पीड़ित रहते हैं।
इस नियम को भी अन्य नियमों की तरह ही अपनी लाइफ में उतारें और बीमारियों से हमेशा के लिए मुक्ति पाएं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहें। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो और ये जानकारी दोनों अच्छी लगी होंगी और आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी। तो दोस्तों, अब हमें आज्ञा दीजिए।